नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, जय भीम, जोहार। मेरा नाम है Navin Kumar. मध्य प्रदेश चुनाव से पहले भाजपा छोड़ने वालों की लाइन लग गई है, लेकिन सबसे ज्यादा बुरी हालत है ग्वालियर के हारे हुए राजकुमार jotiraditya सिंधिया की। आपको पता ही है कि लोकसभा के चुनाव में राजकुमार को उनके एक कर्मचारी ने हरा दिया था और बहुत बुरी तरह से, और इसके बाद से वो अपना जख्म सहला रहे हैं। इसके बाद तो BJP में शामिल हो गए। कांग्रेस छोड़ी थी कि मुख्यमंत्री क्यों नहीं बनाया, लेकिन केंद्र में मंत्री बनकर भी इन दिनों खुश रहते हैं, वो भी एक ऐसे विभाग के जिसका बस नाम ही नाम है, कोई काम नहीं है। लेकिन मध्य प्रदेश के चढ़ते चुनाव से पहले राजकुमार jotiraditya सिंधिया को एक और करारा झटका लगा है, भारी वाला। अखिल भारतीय धाकड़ युवा संघ के राष्ट्रीय अध्यक्ष समंदर पटेल ने कांग्रेस की सदस्यता ग्रहण कर ली है। वैसे तो ये BJP के लिए भी करारा झटका है, लेकिन सिंधिया के लिए इसलिए ज्यादा बड़ा झटका है क्योंकि समंदर पटेल सिंधिया खेमे के नेता माने जाते थे। अब जब सिंधिया के लोग ही उनका साथ छोड़ रहे हैं तो सिंधिया का दबदबा भी कम होगा। लेकिन बात इतनी ही नहीं है, बात है कि मध्य प्रदेश के चुनाव में क्या सचमुच BJP की हालत खराब है, और इससे भी आगे का सवाल है कि क्या 2024 की हवा में उड़ जाएगी BJP. और इसी से यह सवाल जुड़ जाता है कि क्या आम चुनावों में राहुल का जादू चलने वाला है, और यह भी कि क्या मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और राजस्थान का चुनाव बताएगा 2024 का नतीजा। यहां हम तेलंगाना को थोड़ी देर के लिए किनारे रख रहे हैं। मामा जी घूम घूम कर जनता को मनाने में जुटे हुए हैं, अपने नेताओं को भी, लेकिन लगता है अब उनकी बात में वो वजन नहीं रहा। लोग साथ छोड़ छोड़कर निकल जा रहे हैं और वो रोक नहीं पा रहे हैं। इसका मतलब यह हुआ कि जिस बगावत से बचने के लिए BJP ने चुनाव के ऐलान से पहले ही उम्मीदवारों की सूची जारी कर दी, उसका कोई फायदा पार्टी को मिलता दिख नहीं रहा है। आप जानते ही हैं कि 17 अगस्त को BJP ने अचानक से मध्य प्रदेश चुनाव के लिए उम्मीदवारों की पहली सूची का ऐलान कर दिया, जबकि अभी तक तो चुनाव का नोटिफिकेशन भी जारी नहीं हुआ, अधिसूचना नहीं आई है। ऐसे में अचानक हुए इस ऐलान से सियासी गलियारों में चर्चा शुरू हो गई, तमाम तरह के कयास लगने लगे। लेकिन मध्य प्रदेश चुनाव को लेकर BJP का पहला दांव ही उसके लिए उल्टा पड़ गया, क्योंकि ऐलान के अगले ही दिन यानी कि 18 अगस्त को नीमच से BJP प्रदेश कार्य समिति के सदस्य समंदर पटेल ने सैकड़ों कार्यकर्ताओं के साथ कांग्रेस की सदस्यता ले ली, वो भी लगभग 1000 गाड़ियों के काफिले के साथ 18 अगस्त को कांग्रेस में शामिल होने भोपाल पहुंचे थे। काफिले की सभी गाड़ियों पर कांग्रेस के झंडे लगे हुए थे और हर गाड़ी पर कांग्रेस जिंदाबाद लिखा हुआ था। अब इसका वीडियो सोशल मीडिया पर जबरदस्त वायरल हो रहा है। इसको देखकर BJP वालों के पसीने छूट गए। ये क्या हुआ? क्योंकि चुनाव से पहले ये BJP के लिए बहुत बड़ा झटका है। कांग्रेस में शामिल होने पर समंदर पटेल ने कहा कि BJP में उन्हें न तो सम्मान मिला और ना ही कोई मंच। उन्होंने कहा कि मैं सिंधिया के साथ BJP में चला जरूर गया, लेकिन मुझे वहां घुटन महसूस हो रही थी। मेरा पूरा परिवार कट्टर कांग्रेसी है, मेरा पूरा जीवन कांग्रेस में ही गुजरा है। मैं एक बार फिर घर वापसी करके बहुत राहत महसूस कर रहा हूं। पटेल के साथ ही उनके सैकड़ों कार्यकर्ताओं ने भी कांग्रेस की सदस्यता ले ली। आप जानते ही हैं कि समंदर पटेल उस वक्त BJP में शामिल हुए थे जब केंद्रीय उड्डयन मंत्री jotiraditya सिंधिया ने कांग्रेस से उड़कर भाजपा का पल्ला थामा था। लेकिन अब चुनाव से पहले नेताओं ने घर वापसी शुरू कर दी। यह बता रहा है कि राज्य में BJP की स्थिति डावाडोल है, क्योंकि पार्टी छोड़ने का यह सिलसिला लगातार जारी है। इससे पहले 6 अगस्त को BJP को राज्य में जोरदार झटका लगा था। मध्य प्रदेश में खुद गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा और राजस्व मंत्री गोविंद सिंह राजपूत के गढ़ में कांग्रेस पार्टी ने बड़ी सेंध लगा दी थी। दतिया के कद्दावर भाजपा नेता और पूर्व दर्जा प्राप्त राज्य मंत्री अवधेश नायक कांग्रेस में शामिल हो गए थे। इसके साथ सागर जिले के सुरखी के राजकुमार सिंह धनौरा ने भी कांग्रेस की सदस्यता ले ली थी और साथ ही शायर और गीतकार राहत इंदौरी की पत्नी शायर अंजुम रहबर ने भी कांग्रेस की सदस्यता ले ली थी। अब BJP में हड़कंप मचा हुआ है, वहीं कांग्रेस के हौसले बुलंद होते जा रहे हैं। इसका असर सिर्फ मध्य प्रदेश ही नहीं बल्कि दूसरे विधानसभा चुनावों और आम चुनावों पर भी तय माना जा रहा है। सिलसिला उलट रहा है। देखिए, पिछले कुछ सालों में यही सुनने को मिलता रहा है कि कांग्रेस और दूसरे विपक्षी दलों के नेता BJP या एनडीए में शामिल हो रहे हैं। शिवसेना से, कांग्रेस से, जेडीयू से, समाजवादी पार्टी से, बीएसपी से वगैरह वगैरह। लेकिन अब ऐसा लगता है कि जैसे मोदी का तिलिस्म कमजोर पड़ रहा है। यही वजह है कि लोग BJP से दूरी बना रहे हैं। दावा किया जा रहा है कि कर्नाटक में भी BJP को जल्दी ही बहुत बड़ा झटका लग सकता है। खबर है कि आने वाले कुछ दिनों में BJP के कई विधायक कांग्रेस का दामन थाम सकते हैं। इनमें ज्यादातर वही विधायक हैं जिन्होंने 2019 में पाला बदल लिया था और जिसकी वजह से राज्य में तत्कालीन जेडीएस कांग्रेस गठबंधन की सरकार गिर गई थी और फिर वापस भाजपा आई थी। दरअसल घर वापसी की चर्चा तब और ज्यादा तेज हो गई जब भाजपा विधायक एसटी सोमशेखर का बयान आया। दरअसल कर्नाटक के उप मुख्यमंत्री डीके शिवकुमार और BJP सरकार में पूर्व मंत्री कुछ दिन पहले ही शहर में कैंपेगौड़ा लेआउट के निरीक्षण के दौरान एक साथ देखे गए। कार्यक्रम में बोलते हुए सोमशेखर ने डिप्टी सीएम को अपना गुरु बताया। इसी के बाद से यह आशंका जताई जाने लगी कि BJP के कुछ विधायक कांग्रेस का दामन थाम सकते हैं। सोमशेखर के अलावा 14 कांग्रेस और 3 जेडीएस विधायकों ने 2019 में गठबंधन सरकार से इस्तीफा दे दिया था। इन विधायकों में से सोमशेखर, शिवराम हेब्बार, बिरथी बसवराजू और के गोपालैया के कांग्रेस में शामिल होने की संभावना है। गोपालैया पहले जेडीएस से विधायक थे। बाकी सभी विधायक जो BJP की तरफ मुड़े थे वो कांग्रेस के पूर्व विधायक हैं। कांग्रेस से BJP में आए इन विधायकों की घर वापसी इस बात का संकेत है कि इन्हें BJP के साथ अपना भविष्य अंधकारमय लग रहा है। तो क्या इन्हें ऐसा लग रहा है कि इस बार BJP का सूरज डूब सकता है, इसलिए वो अभी से कांग्रेस में अपना जुगाड़ भिड़ाने में जुट गए हैं? यह BJP के लिए अच्छा संकेत तो नहीं ही कहा जा सकता है और BJP से भी ज्यादा यह नरेंद्र मोदी के लिए अच्छा संकेत नहीं है, क्योंकि चढ़ते हुए चुनाव में इस तरह की भगदड़ दिखाती है कि नरेंद्र मोदी का आभा मंडल उस तरह से अपने ही लोगों को जोड़े रखने में नाकाम हो रहा है जिस तरीके से पहले जोड़े रखता था। और जब वो अपने ही लोगों को जोड़कर नहीं रख पा रहे हैं तो नए लोगों को कैसे जोड़ेंगे, ये अपने आप में सवाल है। जरा सोचिए कि अगर ये भगदड़ तेज हुई तो 2024 में क्या-क्या हो सकता है। इस वीडियो में इतना ही, लेकिन अगर आपने Article19 India को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरन कीजिए, बेल आइकॉन दबाइए, घंटी जैसी आकृति लाइक कीजिए और कमेंट करके बताइए हमारा वीडियो आपको कैसा लगा। यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक कर लीजिए, इंस्टाग्राम पर हमें फॉलो कीजिए और हमारा ट्विटर हैंडल है Article19 अंडरस्कोर India और मेरा ट्विटर हैंडल है नवीन जर्नलिस्ट, आप मुझे भी फॉलो कर सकते हैं। नमस्कार।